हाय एवरीवन, मैं Dr.Lokendra आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे सिंघाड़े किन मरीजों को नहीं खाना चाहिए। आज हम बात करेंगे सिंघाड़े किन लोगों को नहीं खाना चाहिए। ऐसे लोग जो सिंघाड़े का सेवन करेंगे तो उनकी ये समस्याएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। आप इस बात को बहुत अच्छे से नोटिस करें, लिखें और समझें ऐसे कौन से लोग हैं जिनको सिंघाड़ा नहीं सेवन करना चाहिए। पिछले वीडियोस में हमने समझा था singhada khane ke fayde क्या होते हैं। ये बहुत अच्छा फ्रूट है, बहुत अच्छे इसके फ़ायदे होते हैं, लेकिन आपको ये भी समझना होगा इसके नुकसान क्या होते हैं और फ़ायदे भी समझेंगे इस वीडियो में। इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, दोनों चीज़ों को समझेंगे। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, अन्य लोगों का फायदा करें, जिससे कई लोग इस वीडियो बीमारी को समझ सकते हैं। इवन वो समझ सकते हैं कि ये हमें खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ये जो वीडियो है ये लाइफ सेविंग वीडियो हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से लोग होते हैं जिनको ये नहीं सेवन करना चाहिए, यानी कि water chestnut यानी कि सिंघाड़ा नहीं सेवन करना चाहिए। सबसे पहला फ्रेंड्स, किडनी के मरीज, जिनको भी किडनी की समस्याएं हैं या उनकी किडनी सही से काम नहीं करती है, किडनी के वो मरीज हैं, ऐसे मरीजों को सिंघाड़े का सेवन नहीं करना चाहिए। सिंघाड़े के अंदर हाई पोटेशियम होता है, ये आपके किडनी को और ज़्यादा डैमेज कर सकता है। तो किडनी के मरीज इसका बिल्कुल भी सेवन नहीं करें। इस चीज़ को आप अच्छे से नोटिस करें, इसे आप अच्छे से समझ सकें। हालांकि ये यूटीआई इन्फेक्शन को कम करता है, लेकिन अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपको ये थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकता है। साथ ही साथ जिनको शरीर के अंदर पानी जमा होता है, आपने देखा वाटर रिटेंशन होता है, अगर किसी को स्वेलिंग है, पैरों में सूजन है, उनको वाटर रिटेंशन हो रहा है, पानी शरीर के अंदर इकट्ठा हो रहा है, ऐसी स्थिति में भी सिंघाड़े का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में पानी पाया जाता है। अब इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में पानी पाया जाता है और शरीर के अंदर पानी इकट्ठा हो रहा है, रिटेंशन हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप सिंघाड़े का सेवन न करें, सिंघाड़े के सेवन से बचें, क्योंकि आपको ये समस्या बढ़ा सकता है। पानी ज़्यादा होने के कारण ये आपके शरीर के अंदर पानी ज़्यादा इकट्ठा कर सकता है। इसके अलावा जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है, यानी कि जिन मरीजों को ब्लड प्रेशर की लो होने की समस्या है, ऐसे मरीजों को भी सिंघाड़े का सेवन कम करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हाई पोटेशियम है और हाई पोटेशियम का मतलब होता है कि आपका जो हाई ब्लड प्रेशर है उसे कम करता है, उसे मेंटेन करके रखता है। क्योंकि हाई पोटेशियम इसका मतलब आपके हार्ट के लिए हेल्दी तो है, आपके हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है, ये ब्लड प्रेशर को बढ़ने नहीं देगा या कम करेगा, लेकिन जिनका ब्लड प्रेशर कम है उनका ब्लड प्रेशर और कम हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर हाई पोटेशियम है।
इसलिए ऐसे लोग जिनको लो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, हाइपोटेंशन की समस्या रहती है, उनको भी सिंघाड़े का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अंदर कॉपर है, मैग्नीज है, जो आपकी किडनी को डैमेज कर सकता है। इसके अंदर भरपूर मात्रा में बी सिक्स पाया जाता है, जो आपकी किडनी के लिए थोड़ा ठीक नहीं होता है। कार्बोहाइड्रेट की भी बहुत अच्छी मात्रा इसके अंदर पाई जाती है। ऐसे लोग जिनको, अ, डाइजेशन जिनका सही नहीं है, जैसे किसी को उल्टी हो रही है, दस्त हो रहे हैं, ऐसी स्थिति में थोड़ा सा अवॉइड करें, क्योंकि कई लोगों में देखा गया है इसे देने से उनको उल्टियाँ स्टार्ट हो जाती हैं, उनकी वोमिटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो ये लोग जिनको सिंघाड़ा खाने से, उन सिंघाड़ा सेवन से बचना चाहिए।